Hello, welcome to the student channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं जो रेलवे सी बी टी टू में जो पेपर है, जिन लोगों ने electrician का सेक्शन भरा हुआ है पार्ट बी के लिए, उनके लिए मैं आज ये वीडियो बनाने वाला हूँ। AC terms and circuit से जो भी रिलेटेड टॉपिक्स हैं उसको हम cover करेंगे और इसमें जो important numericals हैं उसको हम इसमें देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है AC terms and circuit, देखिए एसी और डीसी इन दोनों चीज़ों का कहाँ कहाँ यूज़ होता है, सबसे पहले हमें ये जानना होगा यूज़ ऑफ एसी। तो पहले हम जानेंगे यूज़ ऑफ एसी और दूसरा है यूज़ ऑफ डीसी। ठीक है, एसी का मतलब होता है अल्टरनेटिंग करंट और डीसी का मतलब होता है डायरेक्ट करंट। ठीक है, तो एसी को सबसे पहले जो है यूज जो है बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन किया जाता है, अधिक से अधिक इसका प्रोडक्शन किया जा सकता है, लगभग तैंतीस हज़ार वोल्ट तक का इसका प्रोडक्शन किया जा सकता है। और डीसी का प्रोडक्शन है वो अधिक से अधिक 650 वोल्ट तक ही पैदा किया जा सकता है। ठीक है, दूसरी बात क्या है, एसी को हम क्या कर सकते हैं, आसानी से ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, हाई वोल्टेज से लो वोल्टेज में ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं ट्रांसफार्मर के द्वारा। ठीक है, लेकिन डीसी को जो है हम ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते, वोल्टेज को ट्रांसफॉर्म नहीं कर सकते आसानी से, तो इसको आसानी से ट्रांसफॉर्म नहीं किया जा सकता है। ठीक है, नहीं किया जा सकता है। दूसरी बात, तीसरी बात क्या है, अगर एसी मोटर्स जितने भी होते हैं इनका कंस्ट्रक्शन बहुत ही आसान होता है और इनकी देखभाल जो है बहुत आसानी से किया जा सकता है। लेकिन डीसी मोटर्स जितने होते हैं उनका कंस्ट्रक्शन भी आसान नहीं होता है और उन्हें जो है आसानी से देखभाल भी उनकी आसानी से नहीं की जा सकती। ठीक, तीसरी चौथी बात क्या है, एसी ट्रांसमिशन जो है आपका सस्ता होता है। ठीक है, लेकिन डीसी ट्रांसमिशन जो है आप ज़्यादा दूर तक इसका ट्रांसमिशन कर ही नहीं सकते, डीसी का डायरेक्ट करंट का, तो इसका ट्रांसमिशन जो है पॉसिबल ही नहीं है बहुत दूर तक। ठीक है, कठिन है, एक तरह से कह सकते हैं ट्रांसमिशन इनका थोड़ा कठिन होता है। देखिए एसी की बहुत चीज़ें एप्लीकेशंस हैं, आप सब लोग जानते हैं हर जगह एसी का यूज किया जाता है, लेकिन डीसी का मोस्टली यूजेस कहाँ कहाँ पे है उसके बारे में मैं बता देता हूँ। सबसे पहले जो है यहाँ पे देखिए डीसी का सबसे पहले बैटरी चार्जिंग में जो है यूज किया जाता है, बैटरी चार्जिंग में। ठीक, दूसरा क्या है इसमें इलेक्ट्रोप्लेटिंग में, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में डीसी का यूज किया जाता है।
तीसरा इसमें है ट्रैक्शन के कार्यों में डीसी का यूज होता है, ठीक। नेक्स्ट है इलेक्ट्रो मैग्नेट चार्जर में, तो ये मोस्टली जो है यहाँ पे बैटरी चार्जिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, ट्रैक्शन और इलेक्ट्रोमैग्नेट चार्जर में इसका यूज मोस्टली डीसी का यूज किया जाता है। अगर यहाँ पे एसी का यूज नहीं किया जा सकता है तो डीसी का भी अपने में आप में इम्पोर्टेंस है और एसी का भी अपने आप में इम्पोर्टेंस है, लेकिन सबसे ज़्यादा यूजेज जो हैं एसी के हैं। तो इस चैप्टर में हम एसी से रिलेटेड जो भी टर्म्स हैं और उसके रिलेटेड जो भी सर्किट बन सकते हैं उसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम एसी का डिफिनीशन देख लेते हैं। एसी की डिफिनीशन ये है जो करंट या वोल्टेज अपनी दिशा और मान जो है दोनों समय के अनुसार बदलती रहती है, इसे एसी करंट कहते हैं, मतलब अल्टरनेटिंग करंट। अब अल्टरनेटिंग करंट जो है देखिए ऐसे होती है, आप जानते हैं साइन वेव की तरह इसके करंट होती है, ठीक। यहाँ पे क्या है, समय के अनुसार जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है, ठीक है, ये क्या होता है कि अपना डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड सब बदलता रहता है। देखिए ज़ीरो नाइन्टी डिग्री पे मैक्सिमम यहाँ पे है, ठीक, यहाँ पे वन एट्टी पे ज़ीरो है, टू सेवेंटी पे निगेटिव फेज में चला गया है। तो यहाँ पे जो है आपको ध्यान देना होगा एसी जो है समय के साथ इसका फेज बदलता रहता है। देखिए मैं रफली ये बता देता हूँ कि इसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा, जो भी जो भी इंपॉर्टेंट डिफिनीशंस हैं, जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूलेज हैं उसको मैं यहाँ पे कवर करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए एसी जो भी मशीन्स होती हैं, जैसे मान लीजिए इसका मैं फार्मूला बता देता हूँ। फ्रीक्वेंसी अगर दिया हुआ, फ्रीक्वेंसी अगर आपको निकालना है किसी मोटर का, तो फार्मूला होता है F equal to P N upon sixty into two, ये कर सकते हैं, ठीक है, ये इसका फार्मूला होता है। इस फार्मूले से हम किसी भी अल्टरनेटर की स्पीड या उसका जो है नंबर ऑफ पोल्स इसमें से ज्ञात कर सकते हैं। इसमें क्या है, पी जो है यहाँ पे पोल्स है, ठीक, एन जो है स्पीड, स्पीड इन आरपीएम, ठीक है, और एफ यहाँ पे फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए एक क्वेश्चन है कि एक अल्टरनेटर है, एक अल्टरनेटर है, इसकी स्पीड दी हुई है, एन दिया हुआ है, स्पीड लिखा है 120 आरपीएम। अब पूछ रहा है कि इसमें कितने पोल होंगे, जबकि फ्रीक्वेंसी जो है, फ्रीक्वेंसी जो है 60 साइकिल पर सेकेंड है। इसमें पूछा क्या है, पी नंबर ऑफ पोल्स बताने हैं आपको। तो इस क्वेश्चन में देखिए ऐसे क्वेश्चन एकदम सिंपल होते हैं और ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे एकदम सिंपल फार्मूले पे रख के, जिसका कैलकुलेशन भी बहुत लंबा ना हो। तो यहाँ पे अगर आप फार्मूला आपको पता है तो विद इन वन मिनट या वन मिनट क्या within ten to fifteen second आप इसको कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ पोल्स निकालना है, तो यहाँ पे पी की वैल्यू आपको निकालनी हो, पी इक्वल टू हो जाएगा one twenty F upon एन हो जाएगा। ठीक, 120, 120 गुणे फ्रीक्वेंसी है 60, नंबर ऑफ आरपीएम जो स्पीड है वो है 120 आरपीएम। तो यहाँ से 120 120 कट जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा 60 पोल्स। मतलब क्या है, नंबर ऑफ पोल्स की संख्या कितनी हो जाएगी 60। तो यहाँ पे आपको सिंपल एक फार्मूला याद रखना होगा वो नंबर ऑफ पोल्स ज्ञात करने के लिए। तो आप यहाँ पे F equal to P N upon one twenty इसको याद रख सकते हैं। नेक्स्ट हमको निकालना होता है एवरेज वैल्यू। तो एवरेज वैल्यू का फार्मूला होता है E average is equal to हो जाएगा zero point six three seven E max. ठीक, तो ये फार्मूला भी आपको याद रखना होगा, कभी भी एवरेज वैल्यू अगर पूछ लेता है तो आप इसको यहाँ से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट आता है रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, मतलब आर एम एस वैल्यू। अगर आपको पूछा जाए ई आर एम एस निकालना है तो ई आर एम एस का फार्मूला होता है zero point seven zero seven E max. ये फार्मूला यहाँ पे ये पता चल गया आपको, root mean square R M S value आपको निकालना है। तो नेक्स्ट पूछता है अगर जो मान लीजिए फॉर्म फैक्टर पूछता है, फॉर्म फैक्टर का क्या फार्मूला होता है। देखिए जनरली फॉर्म फार्मूला से रिलेटेड क्वेश्चन एकदम डायरेक्ट पूछेगा, कोई प्रूफ नहीं, कोई बहुत ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं होंगे। तो देखिए फॉर्म फैक्टर क्या होता है, आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। फॉर्म फैक्टर ये होता है R M S value upon average value. ठीक है, एवरेज वैल्यू। अब देखिए यहाँ पे आप आर एम एस वैल्यू लिखेंगे किसी चीज़ की, जैसे मान लीजिए ई आर एम एस आपको वैल्यू लिखना है तो आप लिखेंगे zero point seven zero seven E max upon zero point average value लिखेंगे zero point six three seven E max. तो ई मैक्स से ई मैक्स कट जाएगा और यहाँ से इसकी वैल्यू आ जाएगी वन पॉइंट वन वन। तो देखिए फॉर्म फैक्टर की वैल्यू सीधे डायरेक्ट पूछ लेता है, फॉर्म फैक्टर की वैल्यू क्या होती है, चार ऑप्शन में दिए रहेंगे, तो आपको वहाँ से अगर आपको आंसर पता है तो आप वहाँ से इसको फाइंड कर सकते हैं। देखिए ई आर एम एस की वैल्यू पता हो गई और फॉर्म फैक्टर की वैल्यू आप यहाँ से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट नया टर्म है पीक फैक्टर। पीक फैक्टर क्या होता है? पीक फैक्टर क्या होता है, ये भी एक रेशियो है max value upon R M S value का। अब मैक्स वैल्यू मान लीजिए ई मैक्स हो गया और इसका आर एम एस वैल्यू आपको पता है zero point seven zero seven E max. ठीक, तो यहाँ से कट जाएगा ई मैक्स और इसकी वैल्यू आती है one point four one four. ठीक, ये वैल्यू भी आपको याद रखना पड़ेगा, पीक फैक्टर की जो वैल्यू होगी वन पॉइंट फोर वन फोर इसकी वैल्यू होगी। नेक्स्ट टर्म आता है लीडिंग करंट और लैगिंग करंट। देखिए इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं, तो देखिए सबसे पहले देखेंगे हम लीडिंग करंट।
लीडिंग करंट, लीडिंग करंट मतलब क्या है, यहाँ पे करंट जो है वोल्टेज से लीड कर रहा है, ठीक। ऐसा सर्किट जिसमें करंट जो है वोल्टेज से लीड कर रहा है। अब देखिए इसका एक वेव फ्रेम, वेव फॉर्म बना देता हूँ यहाँ पे। यहाँ पे ये हो गया ऐसे और ये हो गया ऐसे, ठीक है। अब इसमें क्या है देखिए, अब ये है करंट की वैल्यू, ठीक, ये है आई और ये है वी। यहाँ पे देखिए करंट जो है हम यहाँ पे लीड कर रहा है 90 डिग्री से वोल्टेज से, तो इसका जो है फेज डायग्राम होगा, ये हो गया आई, ये हो गया वी, ये हो गया 90 डिग्री से लीड कर रहा है यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे जानना होगा कि किस टाइप के सर्किट में लीडिंग करंट होता है, तो मैं यहाँ पे बता देता हूँ। कैपेसिटिव सर्किट होगा वहाँ पे अगर कोई, तो वो लीडिंग सर्किट, लीडिंग करंट जो है शो करेगा। ये आपको ध्यान रखना होगा, कैपेसिटिव जो सर्किट होते हैं वो लीडिंग करंट शो करते हैं। नेक्स्ट है लैगिंग करंट। अब लैगिंग करंट में सेम डायग्राम होगा, ठीक, सेम डायग्राम ऐसे ही होगा। अब यहाँ पे फेजर डायग्राम इसका देख लेते हैं पहले। ये देखिए, ये यहाँ पे वोल्टेज है, यहाँ पे ये करंट है, और यहाँ पे करंट जो है लैग कर रही है 90 डिग्री से। तो ऐसे सर्किट कौन से होते हैं जिसमें करंट लैग करती है, तो वो सर्किट होता है इंडक्टिव सर्किट। आप इसको याद रखिएगा, इंडक्टिव सर्किट जितने भी होते हैं वो लैगिंग करंट शो करते हैं। तो आ, कभी भी एग्जाम में अगर पूछ लेता है कैपेसिटिव सर्किट लीडिंग से करंट होता है कि लैगिंग होता है, या फिर इंडक्टिव सर्किट में जो होता है कि लीडिंग होता है लैगिंग होता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट टर्म है inductive reactance. Inductive, inductive reactance, ठीक, इंडक्टिव रिएक्टेंस, इसका फॉर्मूला क्या होता है? इंडक्टिव रिएक्टेंस को रिप्रेजेंट करते हैं एक्सएल से, और एक्सएल बराबर होता है टू पाई एफ एल, और इसकी यूनिट होती है ओम। तो एक्सएल को यहाँ पे हम लिख सकते हैं टू पाई एफ को लिख देते हैं ओमेगा एल, ठीक। तो ये इसका फॉर्मूला होता है इंडक्टिव रिएक्टेंस का। दूसरा होता है कैपेसिटिव रिएक्शन, रिएक्टेंस हमको निकालना होता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस। तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस को रिप्रेजेंट करते हैं एक्सी से, और एक्सी बराबर होता है one upon two pi F C.
और यहाँ पे आप लिख सकते हैं is equal to one upon omega C. Omega की वैल्यू होती है टू पाई एफ यहाँ से। तो ये दो फार्मूला हो गए इंडक्टिव रिएक्टेंस और कैपेसिटिव रिएक्टेंस का। अब आता है इम्पीडेंस निकालने का। किसी सर्किट का, एसी सर्किट का हमें इम्पीडेंस कैसे निकालते हैं। देखिए इम्पीडेंस को हम रिप्रेजेंट करते हैं जेड से, ठीक। अब मान लीजिए किसी सर्किट में आर, एक्स एल और एक्स सी, मतलब आर हो, एल हो और सी, तीनों अरेंज लगे हुए हों, तो उसका हम इम्पीडेंस कैसे निकालेंगे। तो इसका फार्मूला होता है Z is equal to under root R square plus X square बराबर हो जाएगा under root R square plus X L minus X C का होल स्क्वायर। और यहाँ से आप लिख सकते हैं और सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो R square plus two pi F L minus one upon two pi F C इसका होल स्क्वायर। तो ये होता है यहाँ से इम्पीडेंस निकालने का फॉर्मूला। यहाँ से तीन चीज़ें हमें पता चल गई, इंडक्टिव रिएक्टेंस, कैपेसिटिव रिएक्टेंस और इम्पीडेंस। इन तीनों से फॉर्मूला से जो है डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, तो आप इसको देख लीजिएगा फॉर्मूला। नेक्स्ट हमारे पास कंडक्टेंस, ठीक। कंडक्टेंस को रिप्रेजेंट करते हैं जी से, ये वैल्यू होती है वन अपॉन आर, ठीक। तो वन अपॉन आर हो जाता है और इसको हम लिख देते हैं ये बराबर हो जाता है आर बाई जेड स्क्वायर और इसकी यूनिट होती है महो उल्टा करके, ठीक है, ओम का उल्टा महो होता है, ठीक। नेक्स्ट है सस्पेक्टेंस। सस्पेक्टेंस सस्पेक्टेंस में क्या होता है, किसी रिएक्टेंस को अगर उल्टा कर देते हैं तो सस्पेक्टेंस हो जाता है, मतलब B equal to one upon X equal to हो जाता है एक्स अपॉन जेड स्क्वायर, ठीक है, और इसकी भी यूनिट महो ही होती है। नेक्स्ट आता है एडमिटेंस। एडमिटेंस आपको निकालना हो तो y equal to one upon Z, ये हो जाता है under root G square plus B square, मतलब जो है जी स्क्वायर कंडक्टेंस और सस्पेक्टेंस का जो है स्क्वायर करके ऐड करके रूट निकाल लेंगे तो आप उसका एडमिटेंस भी निकल जाएगा। अब देखिए क्या एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी कॉइल का इंडक्टेंस दिया हुआ है, एल की वैल्यू दी है ज़ीरो पॉइंट टू हेनरी, ठीक, इंडक्टेंस की यूनिट होती है हेनरी, और फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है F equal to fifty cycle per second. पूछा है इंडक्टिव रिएक्टेंस आपको पता करना, मतलब एक्सएल की वैल्यू पता करनी है। तो सिंपल है, एक्सएल का फॉर्मूला आपको पता ही है two pi F into L, तो लिख देंगे आप टू पाई की वैल्यू लिखेंगे थ्री पॉइंट वन फोर और फ्रीक्वेंसी दिया हुआ है 50, इंडक्टेंस दिया है 0.2। इसको सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी 62.8 ओम। यूनिट पे आप ध्यान दीजिएगा, यूनिट अगर आपको याद है तो कभी-कभी यूनिट भी पूछ लेता है। नेक्स्ट टॉपिक पूछता है रिएक्टिव पावर। रिएक्टिव पावर अगर पूछता है किसी सर्किट का तो आपको लिखना होता है, उसका फॉर्मूला होता है वी आई साइन थीटा। अगला फॉर्मूला है पावर फैक्टर से रिलेटेड। अगर किसी सर्किट का पावर फैक्टर पूछता है तो पावर फैक्टर होता है real power upon in apparent power, ठीक है। पावर फैक्टर जो वैल्यू होती है कास थीटा, ठीक। तो कास थीटा की वैल्यू क्या लिख देते हैं, आर बाई जेड भी होता है, ठीक। यहाँ पे एक चीज़ आपको नोट करने लायक है, नोट, नोट में मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, ठीक है। पावर फैक्टर का जो वैल्यू होती है, ठीक, कास थीटा की जो वैल्यू होगी हमेशा, पावर फैक्टर हमेशा एक होगा या एक से कम होता है। नेक्स्ट क्या है, पावर फैक्टर लीडिंग अथवा लैगिंग हो सकता है। तो आप दो चीज़ें यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, पावर फैक्टर हमेशा एक या एक से कम होता है या पावर फैक्टर लीडिंग या लैगिंग हो सकता है। देखिए कोई भी एसी सर्किट है तो उस पर पावर फैक्टर किस चीज़ पे डिपेंड करता है। सबसे पहले चीज़ है सर्किट पे लोड कैसा है। अगर लोड जो है सर्किट पे लोड, आप यहाँ पे देख लीजिए, लोड अगर रेजिस्टिव है, ठीक है, तो पावर फैक्टर वहाँ पे यूनिटी होगा, ठीक। अगर लोड इंडक्टिव है, ठीक, इंडक्टिव है, पावर फैक्टर वहाँ पे लैगिंग होगा। अगर लोड कैपेसिटिव है तो वहाँ पे पावर फैक्टर वहाँ पे लीडिंग होगा। तो पावर फैक्टर देखिए तीन चीज़ों, एक ही चीज़ पे डिपेंड करता है, लोड। अब लोड कैसा है, लोड अगर रजिस्टिव है तो पावर फैक्टर यूनिटी होगा, लोड इंडक्टिव है तो पावर फैक्टर लैगिंग होगा, लोड अगर कैपेसिटिव है तो पावर फैक्टर जो है वहाँ पे लीडिंग होगा। अब इसका सर्किट पे क्या क्या इफेक्ट पड़ता है देख लेते हैं। देखिए अगर पावर फैक्टर जो है ट्रांसमिशन लाइन का वोल्टेज ड्रॉप बढ़ा देता है, ठीक है ना, ट्रांसमिशन लाइन का वोल्टेज ड्रॉप, पहले वोल्टेज ड्रॉप बढ़ जाएगा, ठीक। दूसरा क्या है, आई स्क्वायर आर जो लॉस है वो भी बढ़ जाएगा पावर फैक्टर, ठीक है। लाइन करंट बढ़ जाती है, ठीक। पावर की खपत, मतलब कह सकते हैं पावर की खपत बढ़ जाएगी, ठीक। नेक्स्ट है वोल्टेज रेगुलेशन को ये कम करता है, वोल्टेज रेगुलेशन को कम करता है। नेक्स्ट है कि मतलब हम पावर फैक्टर को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, पावर फैक्टर को कैसे हम बढ़ा सकते हैं। तो देखिए पावर फैक्टर को हम कैसे इम्प्रूव कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहला है कि कोई कंडेंसर ले लो, ठीक है, कंडेंसर को लाइन के पैरेलल में जोड़ दो, ठीक है, तो उससे जो क्या होता है सर्किट का पावर फैक्टर इम्प्रूव हो जाता है, बढ़ जाता है। मतलब एक कंडेंसर ले लीजिए, कंडेंसर जो है लाइन के पैरेलल, पैरेलल में ऐड कर दीजिए, इससे पावर फैक्टर आपका इम्प्रूव हो जाएगा। दूसरा क्या है कि सिंक्रोनस मोटर जो है सर्किट में लगाने से जो भी पावर फैक्टर बढ़ जाता है। मतलब अगर सिंक्रोनस मोटर लगाते हैं, यूज करते हैं, तो भी पावर फैक्टर बढ़ जाता है, ठीक। तीसरा क्या है, सिंक्रोनस इंडक्शन मोटर अगर आप सर्किट में लगाने से भी पावर फैक्टर का मतलब इम्प्रूवमेंट होता है। Synchronous induction motor power factor आपका इम्प्रूव हो जाएगा। अब हम AC Circuits के बारे में पढ़ेंगे। AC Circuits, अब देखिए AC Circuits में कौन-कौन टाइप के सर्किट हो सकते हैं। सबसे पहला क्या होता है, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट, मतलब शुद्ध रेजिस्टेंस सर्किट होता है, मतलब उस सर्किट में सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस लगा होता है। तो अगर मान लीजिए एक सर्किट है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, AC सर्किट है, ठीक। तो अब इसमें क्या होता है कि अगर आप मान लीजिए आर है, इसके अक्रॉस वोल्टेज वी है, ठीक, वोल्टेज, तो हम इसमें करंट की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो I इक्वल टू हो जाता है वी अपॉन आर, ठीक। तो इससे आप निकाल सकते हैं करंट, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है। पावर निकालना हो तो आप वी आई कॉस थीटा लिखेंगे, ठीक है। अब कॉस थीटा में देखिए, कॉस थीटा क्या है यहाँ पे, देखिए प्योरली रेजिस्टिव सर्किट में क्या होता है, वी और आई दोनों एक ही इन फेज में होते हैं, ये इन फेज कंडीशन में होते हैं और इनके बीच थीटा का मान जो है जीरो डिग्री होता है। तो ये जीरो डिग्री यहाँ पे आप पुट करेंगे तो वी आई कॉस थीटा की वैल्यू वन हो जाएगी, तो पावर यहाँ पे प्योरली रेजिस्टिव सर्किट का हो जाएगा P equal to V I, ये पावर निकल गया आ गया। तो ये है प्योरली रेजिस्टिव सर्किट, सिंपल है, जैसे नॉर्मली आप रेजिस्टेंस सीरीज और पैरेलल में ऐड करते हैं वैसे ही सीधे P equal to V I यहाँ पे फार्मूला है। नेक्स्ट है प्योर इंडक्टिव सर्किट, मतलब क्या है कि इस सर्किट में इंडक्टेंस मतलब इंडक्टर जुड़ा हुआ है। यहाँ पे आप एक इंडक्टर लगा दिया आपने, एसी सर्किट है एल। अब इसका हमें करंट कैसे निकालना होगा, देखिए करंट निकालना होगा तो I is equal to हो जाएगा V upon XL, inductive reactance से डिवाइड करेंगे, ठीक। तो V upon इसको Z भी कर सकते हैं, Z की वैल्यू XL हो जाएगी, XL equal to यहाँ पे Z हो जाएगा, इम्पीडेंस इसका XL आएगा। अब यहाँ से आप लिखेंगे I equal to V upon XL की वैल्यू होती है टू पाई एफ एल। अब ये आपको एक फार्मूला पता चल गया, I equal to V upon two pi F L. अब यहाँ पे पावर कैसे निकालते हैं, पावर इक्वल टू होता है वी आई कॉस थीटा, ठीक। अब वी आई कॉस थीटा यहाँ पे पावर निकालना है। अब देखिए इसमें मैं बता दे रहा हूँ, इसमें इंडक्टिव जब सर्किट होता है तो V और I के बीच में 90 डिग्री का थीटा का वैल्यू 90 डिग्री होता है। अब यहाँ पे 90 डिग्री हो गया तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू 90 डिग्री रखेंगे तो वो हो जाएगा ज़ीरो। अब यहाँ पे P equal to zero. यहाँ पे आपको एक बात याद रखनी होगी कि कोई भी शुद्ध इंडक्टिव अगर सर्किट है तो उसमें कोई पावर नहीं होता है, मतलब वहाँ पे पावर ज़ीरो। यहाँ पे आपको इम्पॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा, परीक्षा में आ सकता है। प्योरली इंडक्टिव सर्किट में पावर इसका ज़ीरो होता है क्योंकि B और I के बीच में थीटा की वैल्यू 90 डिग्री का होता है, फेज डिफरेंस 90 डिग्री का है। नेक्स्ट है हमारे पास pure capacitive circuit. Pure capacitive circuit, ठीक। प्योर कैपेसिटिव सर्किट मतलब क्या है, सर्किट में एक कैपेसिटर ही, मतलब कैपेसिटर ही लगे हुए हैं, एक हो या चकाई हो, ठीक। इसकी वैल्यू सी है। अब यहाँ पे हम इसको आई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, आई बराबर हो जाएगा V upon Z या फिर V upon x सी कर सकते हैं आप, ठीक। अब एक्स सी की वैल्यू क्या होती है, one upon two pi F C होती है, आपको पता है। I equal to हो जाएगा V upon one upon two pi F C. तो यहाँ से आप लिख सकते हैं two pi F C V. यहाँ से आपको करंट की वैल्यू मिल जाएगी कैपेसिटर में। सेम पावर के लिए वी आई Cos theta. Same as it is, जैसे इंडक्टर सर्किट होता है वैसे ही कैपेसिटर सर्किट होता है। इसमें क्या है कि आई और वी के बीच में 90 डिग्री का यहाँ पे भी कोण होता है, ठीक। अब यहाँ पे 90 डिग्री का थीटा की वैल्यू हो जाएगी तो V I cos 90, 90 degree बराबर ज़ीरो। मतलब अगर सर्किट प्योरली कैपेसिटिव है तो वहाँ भी पावर जो होगा आपका ज़ीरो होगा, इसको भी आपको याद रखना होगा। और अगर पावर ज़ीरो हो गया तो जाहिर सी बात है कॉस थीटा की वैल्यू अगर ज़ीरो आ रही है तो यही तो होता है पावर फैक्टर, तो पावर फैक्टर की भी तो वैल्यू ज़ीरो हो गई। तो इसको भी आपको याद रखना होगा, जहाँ भी पावर ज़ीरो है कॉस थीटा की वैल्यू ज़ीरो आ गई, मतलब वो पावर फैक्टर भी आपका ज़ीरो हो गया, प्योरली कैपेसिटिव सर्किट हो चाहे प्योरली इंडक्टिव सर्किट हो। अब हम एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं। तो देखिए एक क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक 0.2 हेनरी का इंडक्टेंस जिसका इंडक्टर दिया हुआ है और वोल्टेज की सप्लाई दी हुई है 220 वोल्ट, ठीक। अब उसमें के बहने वाले जो करंट है, करंट की वैल्यू आपको फाइंड करनी है। तीन कंडीशन दी हुई है। पहली कंडीशन दी हुई है जब फ्रीक्वेंसी की वैल्यू 50 हर्ट्ज है, ठीक। दूसरी कंडीशन दी हुई है जब फ्रीक्वेंसी 25 हर्ट्ज है, मतलब क्या है, पहले से आधी हो गई। तीसरी कंडीशन क्या है कि जब फ्रीक्वेंसी 100 हर्ट्ज है, ठीक। तो ये मतलब पहले से दोगुनी हो गई। तो तीनों केसेस में आपको क्या निकालना है, करंट की वैल्यू निकालनी है। चलिए पहले केस में देखते हैं। सबसे पहले क्या है, एफ की वैल्यू दी है तो हमें क्या निकालना होगा, एक्सएल निकालना होगा, जो होता है two pi F L. Two pi F L होगा two into three point one four into fifty multiply by zero point two बराबर हो जाएगा सिक्सटी टू पॉइंट एट ओम। यहाँ से एक्सएल की वैल्यू आ गई सिक्सटी टू पॉइंट एट। अब यहाँ से हम आई की वैल्यू निकालेंगे, V upon XL, V की वैल्यू है दो सौ बीस वोल्ट अपॉन सिक्सटी टू पॉइंट एट, ठीक। अब इसका मान आ जाएगा थ्री पॉइंट फाइव एम्पियर, ठीक। करंट की वैल्यू आ गई पहले केसेस में थ्री पॉइंट फाइव एम्पियर। दूसरा केस क्या सॉल्व करना है कि फ्रीक्वेंसी को अब आधी कर दी जा रही है, ठीक। इस केस में करंट की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से फिर एक्सएल की वैल्यू, एक्सएल की वैल्यू तो फ्रीक्वेंसी चेंज होगी तो आपको निकालना ही पड़ेगा। देखिए यहाँ पे 50 हर्ट्ज से आपने मल्टीप्लाई किया हुआ है यहाँ पे, तो आप सेम 25 हर्ट्ज से मल्टीप्लाई करने के से आप क्या कर सकते हैं, 62.8 को दो से डिवाइड कर सकते हैं डायरेक्ट। आप लिख भी सकते हैं और फिर यहाँ पे डायरेक्ट आप जान भी रहे हैं, इसको दो से डिवाइड कर दीजिए तो फिफ्टी ट्वेंटी फाइव हर्ट्ज का हो जाएगा। तो यहाँ इसकी वैल्यू आ जाएगी थर्टी वन पॉइंट फोर ओम, ठीक है, 31.4 ओम। अब यहाँ से आप करंट निकालेंगे तो V upon XL का फॉर्मूला लगाएंगे तो हो जाएगा 220 वोल्ट अपॉन 31.4, वैल्यू आ जाएगी 7 एम्पियर। मतलब क्या आपको पता चल रहा है, दो चीज़ें आपको पता चल रही हैं। जब हमने क्या किया, फ्रीक्वेंसी को आधा कर दिया, मतलब फ्रीक्वेंसी को जैसे मैंने आधा किया करंट जो है दुगुना हो गया। मतलब यहाँ पे क्या किया, फ्रीक्वेंसी को जब मैंने हाफ किया करंट जो है डबल हो गया। ये चीज़ पता चल गई हमको। नेक्स्ट कंडीशन देख लेते हैं। सी कंडीशन क्या कह रहा है कि जब हमने फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया, अब फ्रीक्वेंसी को डबल कर रहे हैं मतलब एक्सएल की जो वैल्यू आएगी जो 62.8 का दो गुना कर दीजिए आप, तो वो वैल्यू हो जाएगी 125.6 ओम, ठीक। अब यहाँ पे आप करंट की वैल्यू आप निकाल सकते हैं 220 वोल्ट अपॉन 125.6, इसकी वैल्यू आ जाएगी 1.75 एम्पियर। देखिए यहाँ पे कंडीशन ये बदल जाती है कि जब आपने फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया तो क्या हो गया, करंट आपका क्या हो गया, हाफ हो गया, ठीक, करंट आपका हाफ हो गया। ऐसे ही बेसिक क्वेश्चन आएंगे, बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन क्वेश्चन आएंगे, कोई एक पार्ट इसमें से पूछ लेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम इतना ही कवर करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हमारा जो टॉपिक होगा, नेक्स्ट वीडियो में हमारा जो टॉपिक होगा आर एल सर्किट का होगा, ठीक है। आर एल सर्किट उसमें हम कवर करेंगे, ठीक। उसके बाद से हम कवर करेंगे आर सी सर्किट। सिंपल उसमें फार्मूला देखेंगे बस, और फेज़ में कैसे इम्पीडेंस उसमें कैसे निकालते हैं और करंट कैसे और पावर फैक्टर कैसे निकालते हैं, ठीक है। उसके बाद देखेंगे हम आर एल सी सर्किट, ठीक। और उसके बाद हम रेजोनेंस की कंडीशन उसमें देखेंगे और कुछ न्यूमेरिकल उसमें सॉल्व करेंगे, और भी जो सिंपल न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट न्यूमेरिकल उसमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है हमको। और हम कुछ उसमें से वन लाइनर क्वेश्चन देखेंगे, वन लाइनर क्वेश्चन मैं लेके आऊँगा, तो वो भी जो है सिंपल वन लाइनर क्वेश्चन जो होंगे वो अगर एग्जाम में आते हैं उसको मैं जो है नेक्स्ट वीडियो में मैं डिस्कस कर दूंगा, आप वहाँ से उसको पढ़ लीजिएगा। इस चैप्टर से सिर्फ दो ही लेक्चर होंगे। तो thank you दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा और इसको अधिक से अधिक शेयर करिए, जो इनका भी जो है कि पार्ट बी electrician जिन्होंने सेलेक्ट किया हुआ है तो वो ये इस चैप्टर देखें। और बहुत ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक किताब ज़रूर आईटीआई से जो भी आईटीआई बुक होगी आप वो ले लीजिए, कवर कर लीजिएगा, चाहे रुक्मणी जो भी आपको थियोरेटिकल पोर्शन हो आप कवर कर लीजिएगा। छोटे छोटे न्यूमेरिकल होंगे वो मैं करा दूंगा यहाँ पे।